जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। जी हाँ दोस्तों, रिसेंटली जो आपका Sahayak Acharya 1 टू 5 का जो इंटरमीडिएट लेवल का जो परीक्षा हुआ है उसी का जो है आंसर की को हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं दोस्तों। आंसर की को यहाँ पे एनालाइज कर रहे हैं और ये टॉपिक वाइज जो मैं यहाँ पे वीडियो ला रहा हूँ ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग, अ, ईजिली हो पाए चीज़ों का कि कैसे क्वेश्चन जो है आपके बने हैं सब्जेक्ट में। तो पेपर थर्ड का यहाँ पे मैं जो है Physics का इस वीडियो में डिस्कस करूँगा, जो आपका 18 क्वेश्चंस पूछा गया था थर्ड मई, अ, वाले शिफ्ट में, यानी थर्ड मई का जो एग्जाम हुआ था उसमें Physics के 18 क्वेश्चन, क्वेश्चन आए थे। तो इस वीडियो में डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं इस 18 क्वेश्चंस का कि किस किस टॉपिक से पूछे गए थे और सबसे बड़ी चीज़ है कि लेवल क्या रही है। तो वीडियो पे अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही हेल्पफुल, बहुत ही फ्रूटफुल होने वाली है आपके लिए, because इसमें मैं डिटेल एनालाइज करने वाला हूँ और आपको भी लेवल पता चलेगा कि अपकमिंग एग्जाम जो आपकी होनी है उसमें आपको किस नी-, किस तरह की नीड होगी प्रिपरेशन की, क्योंकि 1 टू 5 में अगर इस लेवल का क्वेश्चन आ रहा है तो सोच सकते हैं 6 टू 8 में कैसा रहेगा। तो ज़रूर वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा। चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, calculate the potential at a point P due to a charge of 4 into ten raise to the power minus C coulomb located 9 centimetre away. यानी 9 सेंटीमीटर दूर स्थित 4 into ten to the power minus seven coulomb के आवेश के कारण बिंदु पी पर क्षमता की गणना करें। यानी ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ध्यान से देखिए। इसका सॉल्यूशन देखिए, यहाँ पे गिवन जो आपका वैल्यू है क्यू दिया हुआ है, यानी आवेश यानी चार्ज का वैल्यू गिवन है आपका 4 into ten raise to the power minus seven coulomb, ये आपका वैल्यू गिवन है। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है पोटेंशियल, इसकी क्षमता निकालनी है, यानी पोटेंशियल एट पॉइंट पी निकालनी है। तो इसका फॉर्मूला हो जाता है V equal to one by four pi epsilon naught into Q by R होता है। इस फॉर्मूला में पुट करेंगे तो आंसर आपका आ जाएगा। इससे पहले हमें इसमें हमें पता होना चाहिए कि one by four pi epsilon naught का जो वैल्यू होता है न्यूमेरिकल, वो होता है nine into ten to the power nine newton metre square per coulomb square होता है। तो वैल्यू को यहाँ पे पुट करेंगे तो देखिए इसका कैलकुलेशन कुछ इस प्रकार होगा। आपका one by four pi epsilon naught का वैल्यू जो है nine into ten to the power nine आ जाएगा। वहीं क्यू यानी चार्ज का वैल्यू गिवन है four into ten raise to the power minus seven और आर यानी आपका जो है डिस्टेंस जो दिया हुआ है 9 सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर को पहले मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हम लिख पाएँगे 0.09 मीटर। कन्वर्ट करने के बाद तो 0.09 करेंगे और जब इसको कैलकुलेट फर्दर करेंगे तो result we will get 4 into ten to the power four volt, यानी आपका ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा 3।
थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपका ट्वेल्थ लेवल का, इलेवेंथ लेवल का Physics जो है पूछा है यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विद्युतीय धारावाही चालक के चारों ओर का वह स्थान जिसमें उसके चुंबकीय प्रभाव का अनुभव किया जा सकता है, तो इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी चुंबकीय क्षेत्र कहा जाता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट फिर अगेन एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है दोस्तों, पूछ लिया है यहाँ पे टेन सेंटीमीटर लंबाई वाले एक चुंबकीय द्विध्रुव की ध्रुव शक्ति ट्वेंटी एम्पियर है, तो द्विध्रुव की चुंबकीय क्षण ज्ञात करें। यानी a magne-, a magnetic dipole of length ten centimetre has pole strength of twenty ampere, find the magnetic moment of the dipole. यानी मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, देखिए मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला होता है, इसको हम कैपिटल एम से दिखा रहे हैं मैग्नेटिक मोमेंट को। इसका फॉर्मूला होता है आपका पोल स्ट्रेंथ इंटू लेंथ होता है। पोल स्ट्रेंथ को स्मॉल एन से दिखाएं और जो है लेंथ को एल से डिनोट किए, तो, तो जस्ट इसका वैल्यू पुट कर देंगे। यहाँ पे गिवन है आपका लेंथ गिवन है और यहाँ पे आपका जो है आपका यहाँ पे पोल स्ट्रेंथ भी गिवन है। पोल स्ट्रेंथ आपका ट्वेंटी जो है एम्पियर है और वहीं अगर बात करें लेंथ की तो टेन सेंटीमीटर है, तो इसको सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो टेन बाई वन हंड्रेड लिख सकते हैं। अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा टू एम्पियर स्क्वायर, यानी आपका ऑप्शन टू जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि लूप में चुंबकीय प्रवाह का परिमाण बढ़ रहा है तो प्रेरित धारा एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है जो मूल चुंबकीय क्षेत्र में डैश दिशा होती है। यानी यहाँ क्वेश्चन है, if the magnitude of the magnetic flux is increasing in the loop then the induced current produce a magnetic field that is in the blank direction of the original magnet. तो ये आपका इलेवेंथ का Physics का, अ, चैप्टर है दोस्तों, से पूछा गया है। तो यहाँ पे इसका जो हो जाएगा ऑपोजिट हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर ऑपोजिट डायरेक्शन में ये वर्क करेगी, तो बी आपका जो है करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट अगेन एक जो है न्यूमेरिकल पूछ लिया गया है ट्रांसफार्मर से रिलेटेड, देख सकते हैं। Trans-, of a transformer has an efficiency of sixty percent and work at five kilo watt. If the secondary voltage is one hundred fifty volt then what is the secondary current. हमें सेकेंडरी करंट पूछ लिया है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। के लिए आपको इसका एक फॉर्मूला होता है जिसको आपको याद रखना होगा, इफिशियंसी, इफिशियंसी बराबर power of output divided by power of input into one hundred percent. इसमें जो है वैल्यू को पुट करेंगे और यहाँ से जो है हमें क्या मिलेगी, देख सकते हैं यहाँ पे वैल्यू गिवन है आपका, इफिशियंसी जो है सिक्सटी परसेंट यहाँ पे गिवन है, तो यहाँ पे सिक्सटी परसेंट को लिख सकते हैं सिक्सटी बाई वन हंड्रेड और पावर आउटपुट हमें फाइंड करना है तो पी नॉट से इसको दिखाए हैं और पी आई यानी पावर इनपुट का वैल्यू यहाँ पे गिवन ही है आपका, जो कि है फाइव किलो वाट गिवन है। तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, पावर जो है आउटपुट का वैल्यू निकाल सकते हैं और इसको फर्दर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो यहाँ पे हमें रिजल्ट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, थ्री किलो वाट यहाँ पे पावर आउटपुट का वैल्यू मिल जाएगा। अब हमें क्वेश्चन में फाइंड करने बोला गया था कि यहाँ पे पावर आउटपुट फाइंड करने के लिए हमें वैल्यू तो मिल गया थ्री किलो वाट है, हमें फाइंड करना था क्या, हमें फाइंड करना था सेकेंडरी करंट। तो सेकेंडरी करंट का जो है यहाँ पे फॉर्मूला हो जाता है दोस्तों, यहाँ पे I equal to P naught divided by V लगा सकते हैं। ये आपका फॉर्मूला हो जाता है सेकेंडरी जो है धारा, यानी सेकेंडरी करंट को फ-, जो है फाइंड किया जा सकता है इस फॉर्मूले से, यानी, अ, जो है आउटपुट या पावर आउटपुट डिवाइडेड बाई यहाँ पे आपको क्या करना है, वोल्टेज कर देना है। तो इसका वैल्यू तो हम निकाल चुके हैं, थ्री किलोवाट है यानी पावर आउटपुट का वैल्यू, देन वोल्टेज का वैल्यू क्वेश्चन में ही गिवन है जो कि है 150 वोल्ट। जब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमें रिजल्ट मिल जाएगा दोस्तों, क्या मिल जाएगा रिजल्ट, तो इसको अगर हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो 20 एम्पियर हमें रिजल्ट मिलेगा। तो 20 किस ऑप्शन में है एम्पियर, ए में है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लैंक गर्म पिंडों और अणुओं द्वारा उत्पन्न होती है। तो blank are produce by hot bodies and molecules, तो ये इंफ्रारेड जो होती है ये आपका जो है प्रोड्यूस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रणाली जिसमें दो समान और विपरीत आवेश एक सीमित दूरी से अलग होते हैं कहलाते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, तो ये कहलाते हैं आपका इलेक्ट्रिक डाइपोल कहलाते हैं, विद्युतीय द्विध्रुव कहलाते हैं। किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है, तो किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध जो है किस चीज़ पर निर्भर करता है, तो ये आपका निर्भर करता है distance, distance between the plates, common area of the electrodes immersed into the electrolyte और कंसंट्रेशन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट, यानी इन तीनों चीज़ों पर जो है निर्भर करता है। तो ऑप्शन आपका ऑल ऑफ एबव हो जाएगा, यानी ऑल ऑफ these correct हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस सामग्री में स्थिर सापेक्ष पारगम्यता नहीं है? It means which of the flowing materials does not have a constant relative permeability. तो ये किस में नहीं है? तो लोह चुंबक में नहीं होता है, यानी फर्मेंटिक में नहीं होता है, फर्मैग्नेटिक में नहीं होता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अगेन एक न्यूमेरिकल आ गया दोस्तों, और ये न्यूमेरिकल आप देख सकते हैं, two amplifier are connected in series, one after the other, the voltage gain of the both amplifier is 10 and 20, calculate the output signal if the output signal is 0.01 volt. तो इसको कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट एम्पलीफायर, फर्स्ट एम्पलीफायर का जो वैल्यू है वो आपका यहाँ पे गिवन है 10, और सेकंड एम्पलीफायर का वैल्यू यहाँ पे गिवन है जो कि है 20। तो यहाँ पे हमें टोटल वोल्टेज पूछ लिया है फाइंड करने, तो टोटल वोल्टेज को हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, तो del V naught equal to आता है del V I into A V one into A V two, ये फॉर्मूला में पुट कर देंगे। यानी सारे, अ, रिजल्ट को अगर यहाँ पे, एक मिनट दोस्तों, चलिए यहाँ पे करते हैं, मतलब सारे वैल्यू को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपका रिजल्ट है यहाँ पे कुछ इस प्रकार है, इनपुट सिग्नल का वैल्यू जो है 0.01 है, मल्टीप्लाई हो जाएगा टेन इंटू ट्वेंटी। तो इसको अगर कैलकुलेट कर लेते हैं तो वी विल गेट जो है टू वोल्ट। यहाँ पे पूरा सॉल्व करेंगे तो टू वोल्ट आ जाएगा आंसर, यानी ऑप्शन ए आपका जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे पूछ लिया था कि calculate the out output signal, तो सबका मल्टीप्लाई कर देना था, दोनों एम्पलीफायर का, वोल्टेज का और आपका जो है इनपुट सिग्नल का, तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो निकल के आ जाता है आपका जो है टोटल आउटपुट, यहाँ पे वोल्टेज, टोटल वोल्टेज जो है यहाँ पे फाइंड हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युतीय ऊर्जा को एक प्रत्यावर्ती धारा सर्किट से एक या एक से अधिक अन्य सर्किट में स्थानांतरित करता या तो वोल्टेज बढ़ाता या कम करता। तो ये काम किसका है? तो ये काम वोल्टेज बढ़ाना घटाना ये ट्रांसफार्मर का काम होता है, ट्रांसफार्मर ये परफॉर्म करता है। आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an are elementary semiconductor. कौन सा जो है एलिमेंट्री सेमीकंडक्टर है? तो सिलिकॉन, जर्मेनियम, ऑप्शन थर्ड में सिलिकॉन, जर्मेनियम बोथ या नॉन ऑफ दिस। तो देखिए सिलियम, सिली, सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों ही जो है सेमीकंडक्टर में आते हैं और एलिमेंट, एलिमेंटल सेमीकंडक्टर में आते हैं। तो ऑप्शन थ्री आपका करेक्ट हो जाएगा। आयरन का नाभिक द्रव्यमान इतना है तो उसका परमाणु घनत्व क्या है? अगेन जो है एक न्यूमेरिकल है, तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे पूछ लिया है the mass of iron nucleus as 55.85 unit and A equal to 56, तो what is the nuclear density. तो यहाँ न्यूक्लियर डेंसिटी फाइंड करना है। तो देखिए न्यूक्लियर डेंसिटी को जो है यहाँ पे रो से डिनोट करेंगे तो इसका फॉर्मूला हो जाता है मास अपॉन वॉल्यूम। क्या होता है? मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास अपॉन वॉल्यूम यहाँ पे फाइंड करेंगे तो मास जो यहाँ पे होगा, यहाँ पे तो वॉल्यूम का जो फॉर्मूला हो जाएगा four by three pi R cube हो जाएगा। और यहाँ पे मास फाइंड करेंगे तो मास को यहाँ पे इसका जो है रिजल्ट आपका निकल के आएगा, बिकॉज हमें पता है कि यहाँ पे एटम के जो आपका न्यूक्लियस होता है उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। तो यहाँ पे आपका जो है mass of the nucleons and total number of nucleons, ये आपका जो है यहाँ पे मास निकल के आएगा इस चीज़ से। तो इसको जब हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे दोस्तों तो कुछ इस प्रकार आपका रिजल्ट आउटपुट निकल के आएगा। आपका फॉर्मूला कुछ इस तरह बनने वाला है कि आपका रो से डिनोट कर रहे हैं आपका न्यूक्लियर डेंसिटी को, तो इसका रिजल्ट आपका आ जाएगा one point six seven into ten to the power minus twenty seven into A upon four by three, और पाई का वैल्यू यहाँ पुट कर लेते हैं। चलिए पाई नहीं लिखते हैं, उसका डेसिमल जो वैल्यू होता है थ्री पॉइंट फोर्टीन, इसको वैल्यू पुट कर लेंगे, and R naught cube into A आ जाएगा। तो ए ए यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा। और ये जो वैल्यू है दोस्तों ये आपका डायरेक्टली वैल्यू होता है mass of proton equal to mass of जो आपका न्यूट्रॉन होता है, इसका वैल्यू ये डायरेक्ट होता है वन पॉइंट जो है sixty seven into ten to the power minus twenty seven K G. तो ये इसका जो है मास होता है, mass of proton equal to mass of neutron का वैल्यू है। तो इस तरह से इसको अगर हम लोग यहाँ फर्दर कैलकुलेट करेंगे इस पूरे इक्वेशन को तो वी विल गेट हमें मिलने वाला है two point two five into ten raise to the power seventeen K G per metre cube. तो ये आपका किस ऑप्शन में मैच कर रहा है, तो देख सकते हैं ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपका आ जाएगा, ऑप्शन आपका आ जाएगा थर्ड, यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन आपका मैच कर जाएगा। यहाँ पे अप्रॉक्स वैल्यू लिया गया है 2.29 है, तो ये वाला आपका जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिक और उसके घटकों के द्रव्यमान में अंतर डैश कहा जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है आपका मास डिफेक्ट। क्या कहा जाता है, मास डिफेक्ट कहा जाता है, यानी ऑप्शन टू आपका करेक्ट हो जाएगा। What is the main element did Bohr used in model, तो बोर यूज्ड इन मॉडल यानी बोर के ने अपने मॉडल में किस मुख्य तत्व का प्रयोग किया, तो ये हाइड्रोजन तत्व का प्रयोग किया था, टू आपका करेक्ट हो जाएगा। फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की व्याख्या निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी, तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की जो व्याख्या दिए थे वो आपका किसने दिया था, तो आइंस्टाइन ने दिया था, ऑप्शन टू आपका करेक्ट हो जाएगा। तरंगों से सुपरसोनिक का सिद्धांत तब लागू होता है जब प्रकाश के दो या दो से अधिक स्रोत डैश बिंदु को रोशन करते हैं। तो कितने बिंदु को रोशन करते हैं, तो ये एक समान बिंदु को रोशन करते हैं, सेम को रोशन करते हैं, यानी सेम आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा डॉपलर प्रभाव तरंग का उदाहरण है, तो डॉपलर प्रभाव तरंग का उदाहरण कौन सा है, तो ये है आपका एम्बुलेंस हो या दमकल गाड़ी, दोनों ही एक जो है सायरन की आवाज़ सुनाई देगी, यानी both pitch of siren on a ambulance और ऑन अ फायर इंजन, यानी आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ये था दोस्तों आपका 18 क्वेश्चन जो आपका Physics से पूछा गया था। तो समझ सकते हैं लेवल को आप लोग समझ लिए होंगे। ये पूरी तरीके से जो है इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो एनसीईआरटी Physics के चैप्टर्स हैं उससे जो है यहाँ पे पूछे गए हैं, और वो भी आपके जो है यहाँ पे देख लिए होंगे कि आपका जो है Physics का किस किस चैप्टर से आपके आए हैं। तो ये था दोस्तों Physics का क्वेश्चन। आई होप कि वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.